जितनी भयंकर गर्मी पड़ रही है, ऐसे में हम कुछ ठंडा ही खाने को सोचते हैं और ठंडा खाने में अगर आम के साथ कुछ बन जाए तो उसकी तो बात ही क्या है। इसलिए आज हम बनाने वाले हैं यहाँ पर आम का श्रीखंड। श्रीखंड बनाना बहुत ही आसान है। सबसे पहले मैंने इसके लिए एक बोल लिया है, उस पर एक स्ट्रेनर रख दिया है। उसके ऊपर हम मैं यहाँ पर एक कॉटन का कपड़ा बिछा रही हूँ। कॉटन का कपड़ा बिछाने के बाद मैं उसमें लगभग आधा किलो जितना दही डाल रही हूँ। ये मैंने घर पर ही बनाया था, आप बाहर से भी ला सकते हैं, नॉर्मल जो दही आती है। उसके बाद कपड़े को चारों तरफ से पकड़कर एक साथ लाएंगे और पानी को जितना हो सके हम अभी के अभी निचोड़ लेंगे। बेसिकली दही का जितना पानी है उसे हमें निचोड़ कर बाहर निकालना है। एक बार में तो सारा पानी निकलेगा नहीं, क्योंकि दही धीरे धीरे पानी छोड़ता रहता है, इसलिए जितना निचोड़ सके निचोड़ने के बाद मैं उसके ऊपर एक ढक्कन लगा रही हूँ। उसके ऊपर कुछ वज़नदार चीज़ रख देंगे और इसे 24 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे, जिससे कि इसका जितना भी पानी है वो निकल जाए। फ्रिज में रखना इसलिए ज़रूरी है, नहीं तो दही हमारी बहुत ही ज़्यादा खट्टी हो जाएगी। आप इसे ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हैं, उतने में भी इसका पानी निकल जाता है। यहाँ पर दही का पानी सारा निकल कर अलग हो गया है। आप इसे कढ़ी या फिर आटा गूंदने के काम में ला सकते हैं। इसे फेंकने से अच्छा है, इसके सारे प्रोटीन इसी में हैं, इसलिए इसे आप फिर से यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आप दही को देख सकते हैं, दही पूरी तरह से एकदम पनीर वाली कंसिस्टेंसी में पहुँच गई है, मतलब पूरी तरह से सूख चुकी है, इसका जो भी मॉइस्चर था। अब हम इसे उस स्ट्रेनर में ट्रांसफ़र कर देंगे जिस पर हमने इसे पहले रखा था, और नीचे के बोल को बदल देंगे। उसके बाद इसे एक spatula की मदद से धीरे-धीरे करके प्रेस करेंगे, जिससे कि दही स्ट्रेनर से बाहर निकल जाए। इसे हम छान लेंगे। इस दही को छानने से दही हमारा फ्लफ़ी हो जाता है और इसमें कोई भी लम्स नहीं रहता। जब हम दही को फेंटेंगे तो बहुत ही ईज़िली वो फिट जाएगी और फ्लफ़ी हो जाएगी, इसलिए इसे छानना ज़रूरी है। छानने के बाद इसे साइड में रख देंगे। और यहाँ पर मैंने ले लिया है तीन पके हुए आम। इन्हें स्लाइस में कट करेंगे और इसके पल्प को बाहर निकालेंगे। हम यहाँ पर आम श्रीखंड बना रहे हैं, इसलिए आम का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप चाहें तो बिना आम के भी श्रीखंड बना सकते हैं। आम की जगह आप कोई भी फ्लेवरिंग देना चाहें तो दे सकते हैं। अभी आम का सीज़न चल रहा है, इसलिए इस समय के लिए आम तो बेस्ट फ्लेवरिंग है ही। सारे आम के पल्प को निकालने के बाद हम एक मिक्सर ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और उसकी लिड लगाकर एक स्मूथ प्योरी या फिर पेस्ट जो भी आप बोलते हो उसे बनाकर तैयार कर लेंगे। इसमें कोई भी लम्स नहीं होने चाहिए, इसे अच्छे से हमें पीस लेना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। पेस्ट को हम डाल देंगे कढ़ाई में। कढ़ाई में डालने के बाद हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून चीनी, जो बाज़ार में श्रीखंड मिलता है वो बहुत ज़्यादा मीठा होता है। अगर आपको उतना मीठा बनाना है तो चीनी और ऐड करनी पड़ेगी, लेकिन दो टेबल स्पून चीनी एनफ है, एनफ मीठा हो जाता है। हमारे परिवार में जितना मीठा खाया जाता है उतना आप मीठा अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें। उसके बाद इसे धीमी आंच पर थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। थोड़ी देर पकाने के बाद मैं इसमें थोड़े से केसर के स्ट्रैंड ऐड कर रही हूँ, जस्ट फॉर फ्लेवरिंग एंड थोड़ी सी खुशबू के लिए। अगर आपको नहीं ऐड करना है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद केसर ऐड करने के बाद इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। उसके बाद एक मिनट और पकाएंगे। टोटल इसे हमें तीन से चार मिनट पका लेना है। तीन चार मिनट में आप देखेंगे जो आम का ग्लेज़ है वो बदल चुका है। अभी आम का जो पल्प है वो ग्लेजी हो गया, थोड़ा चमकदार हो गया। पहले ये चमकदार नहीं था। इसके बाद इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और चलेंगे अपने दही की तरफ। दही को फेंट लेंगे तब तक जब तक ये अच्छे से स्मूथ और फ्लफ़ी ना हो जाए।
वैसे तो श्रीखंड बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन श्रीखंड का जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है वो होता है दही को फेंटना। दही को अच्छे से फेंटने से इसका जो टेक्सचर होता है एक्चुअल वाला वही हमको मिलता है। अगर आप इसे अच्छे से नहीं फेंटेंगे तो आपको वो टेक्सचर नहीं मिलेगा जो श्रीखंड का होता है। इसलिए इसे हमें अच्छे से फेंट लेना है तब तक जब तक ये फ्लफ़ी, क्रीमी और थोड़ा सा क्वांटिटी में ज़्यादा ना हो जाए। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है और बहुत हल्का फील होता है पैलेट पर, इसलिए इसे अच्छे से फेंट लेना है। आप देख सकते हैं दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया है और इसकी क्वांटिटी पहले से थोड़ी ज़्यादा हो चुकी है। इसमें थोड़ी एयर इनकॉर्पोरेट हो चुकी है और इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है। इसे अच्छे से फेंट लेने के बाद जो हमने आम के पल्प को पका कर रखा था वो भी ठंडा हो चुका है और वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया से गाढ़ा हो चुका है। बहुत ज़्यादा रनी पल्प नहीं डालना है हमें, नहीं तो जो हमारा श्रीखंड है वो बहुत ज़्यादा रनी हो जाएगा। कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी पर लाने के बाद ही हमें मैंगो पल्प ऐड करना है। अब दोनों को थोड़ा-थोड़ा करके एक साथ मिलाएंगे। सारा मैंगो का पल्प एक बार में नहीं डालेंगे। तीन बैच में मैंने ऐड किया है। आपके पास अगर ज़्यादा क्वांटिटी में हो तो आप एक दो बैच और बढ़ा सकते हैं। इस इन शॉर्ट इसे थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाना है और मिक्स करते जाना है। अगर आप एक बार में डालकर मिक्स करेंगे तो ये अच्छे से मिक्स नहीं होंगे, कहीं आम के पल्प रह जाएंगे और कहीं दही रह जाएगी। इसलिए इसे थोड़ा-थोड़ा करके डालें और अच्छे से मिला लें। एक बार सारा मैंगो पल्प डाल दें और दही को अच्छे से मिला लें।
दही और मैंगो पल्प को अच्छे से मिलाने के बाद हमारा श्रीखंड बनकर तैयार हो चुका है। इसे सर्व करने से पहले इसे हम ठंडा करेंगे। ठंडा करने के लिए मैंने यहाँ पर एक मिट्टी की हांडी ली है, उसमें हम अपने श्रीखंड को निकालेंगे, क्योंकि मिट्टी के बर्तन में कोई भी चीज़ ज़्यादा देर तक ठंडी रहती है, इसलिए इसे फ्रिज में रख के ठंडा करेंगे। अगर आप फ्रिज में नहीं भी रखेंगे तो भी ये इसमें ठंडा ही रहेगा, लेकिन इसे फ्रिज में रखने से अच्छे से ठंडा हो जाएगा। और सर्व करने से पहले थोड़े से ड्राई फ्रूट्स काट कर इसे ठंडा ठंडा सर्व करें।